कॉन्ग्रेचुलेशन कॉन्ग्रेचुलेशन कॉन्ग्रेचुलेशन। भाई किस बात के लिए कॉन्ग्रेचुलेशन? उस बात के लिए कॉन्ग्रेचुलेशन जो कल हम लोगों ने किया। कल चाहे आप स्मॉल लीग खेले हो चाहे आप ग्रैंड लीग खेले हो, आपने जम के विनिंग की होगी, क्योंकि स्मॉल लीग की टीम से ग्रैंड लीग जीते थे। स्मॉल लीग की टीम से ग्रैंड लीग जीत रहा हूं, इसका मतलब है स्मॉल लीग तो हार ही नहीं सकते। तो उसी के लिए आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन। कल मैच बहुत ही जबरदस्त हुआ हमारा, मैंने आपको रिजल्ट शेयर किया ही था। जो मेरे साथ रेगुलरली जुड़े हुए हैं टेलीग्राम चैनल पे, उन सभी को मालूम होगा कि मैंने कितनी, मतलब देखिए पहले तो यूजर्स की विनिंग दिखाता हूँ। मैंने तो मेरी टेलीग्राम विनिंग शेयर कर ही दी थी। स्मॉल लीग की टीम में कैप्टन कौन? सुनील नारायण। कल सुनील नारायण ने क्या किया आपको पता होगा। वाइस कैप्टन कौन? Jos Buttler. Jos Buttler ने क्या किया ये भी आपको पता होगा। और उसके अलावा कोई भी ऐसा प्लेयर टीम के अंदर नहीं है जो फ्लॉप हुआ हो, कोई सिंगल प्लेयर नहीं है। तो सेम टीम से जो स्मॉल लीग की आपको दी थी, आप देखोगे तो यहां पे मैंने पहले तो मेरी रैंक मतलब फर्स्ट इनिंग तक पांच रैंक चल रही थी, ठीक है, ग्रैंड लीग के अंदर। लेकिन फिर वही बात है ना कि कोई ना कोई प्लेयर ऐसा होता ही होता है जो आप एक्सपेक्ट नहीं करते उससे उतनी बुरी इनिंग की। जैसे सैमसन से आपको उम्मीद थी कि भाई वो बिल्कुल ही फ्लॉप हो जाएगा, तो एक दो प्लेयरों की फॉल्ट थी, उस वजह से जो रैंक आनी चाहिए थी, जो डिजर्व हम करते थे वो तो नहीं आ पाई। बट स्टिल अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे मैंने आपको शेयर किया था। एक पहली चीज तो मैं अगर अपनी रिजल्ट की बात करता हूँ, सेम टीम से देखिए मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, पंद्रह सौ रुपये मैंने विन किए थे, सेम उसी टीम से जो स्मॉल लीग की थी, सेम उसी टीम से जो स्मॉल लीग की थी। यहाँ पे आपको मैंने यही टीम दी थी टेलीग्राम पे और इसी टीम से आप विनिंग देख सकते हो। यही नहीं, आप देखोगे मैंने यूजर्स की भी विनिंग शेयर की थी, सेम उसी टीम से जो मेरे पॉइंट आए थे कल वो एक हज़ार सात आए थे। सेम उसी टीम से पच्चीस हजार रुपये, पांच सौ पचहत्तर रुपये लगा के पच्चीस हजार रुपये भी बंदे जीते थे। तो स्मॉल लीग तो यार आप कैसे हार सकते हो जब ग्रैंड लीग में ही आपकी रैंक वन आ रही है। तो उम्मीद करता हूं, और यही रीजन है मैंने आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन दिया। देखिए कल वाला जो मैच था ना वो तो फिर भी रिस्की था, वो तो फिर भी रिस्की था। आज का जो मैच है जो Gujrat और दिल्ली का है, ये तो कल वाले मैच से भी तगड़ा मैच है। और ऐसा मैच है जिसमें आपको दो प्लेयर पूरा एक तरफा मैच जिताएंगे, एक तरफा। आपको अकॉर्डिंग टू कंडीशन बस प्लेयरों का ध्यान रखना है। और जैसे जैसे मैं चीजें बता रहा हूं, देखिए आप में जितने भी बंदे इस वीडियो को देख रहे हैं ना, उनका सबसे पहला टारगेट है जो जीटी और डीसी का ये मैच है इसमें विन करना। कोई बंदा ऐसा नहीं होगा जो इस मैच को हारना चाहेगा। तो अगर आप इस मैच में स्पेशली स्मॉल लीग खेल रहे हो ना, तो मैं आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ एक बात बोलूंगा। देखिए स्मॉल लीग जब आप खेलोगे ना तो आप लोग देखना आपका जो ओपोनेंट है और जो आप हो वो इन नौ प्लेयरों को जरूर लोगे। अगर कोई प्लेयर नहीं खेलता है तो बात अलग है, वो तो ऑब्वियस सी बात है, फिर तो उसको हटाना ही पड़ेगा। वरना अगर ये प्लेयर खेलते हैं ना तो ये आपकी टीम में हंड्रेड परसेंट होंगे। जो गेम होगा ना ये Gujrat और दिल्ली का, ये सिर्फ और सिर्फ दो प्लेयरों पे डिपेंड है, सिर्फ और सिर्फ दो प्लेयरों पे डिपेंड है। इन दो प्लेयरों को सही तरीके से पिक कर लेना, वन साइडेड आपकी विक्ट्री होगी और ये मेरी गारंटी है आपके लिए।
अब वो दो प्लेयर कौन से होंगे और उसके अलावा उनको लेना कब है, इन्वेस्टमेंट कब करना है, बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो है, ध्यान से देखना। और यार वीडियो को भी लाइक कर देना, कल भी बहुत कम लाइक्स आए थे, कल भी। तो वीडियो को जिसने लाइक नहीं किया ना, वो वीडियो को सबसे पहले तो लाइक कर दे, ताकि कम से कम एक मोटिवेशन तो मिले। और कल तो इतनी बढ़िया विनिंग की, लाइक अगर नहीं करोगे तो भाई बड़ा ही गलत सीन होगा। लाइक जरूर कर देना, जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लेना। आप देखिए वीडियो को देखने के बाद आपका सबसे इंपॉर्टेंट काम जो है ना, वो है टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना। देखिए जिस टीम के साथ मैं खेलता हूं ना, आप सबको मालूम होगा जो पहले से जुड़े हुए हैं, उस टीम से मेरा जो इन्वेस्टमेंट वो 20 20 25 25 30 30 लाख रुपए का होता है। जो पहले से जुड़े हुए उन सभी को ये चीज मालूम भी होगी, जो नए लोग हैं उनको धीरे धीरे पता लग जाएगा। तो जो टीम जिसके साथ मेरा इतना हाई इन्वेस्टमेंट होता है वो बिल्कुल फ्री टीम आती है और वो आने वाली है टेलीग्राम चैनल पे। तो सबसे पहले टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो वीडियो को देखते हैं लेकिन टेलीग्राम से ज्वाइन ही नहीं करते हैं। तो फाइनल टीम जो मिलेगी ना वो यही मिलने वाली है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है। आप देखिए सबसे कॉमन चीज की बात करते हैं, जैसे आप देखोगे ये नौ प्लेयर है, ठीक है, इसमें बचे क्या, फैंटेसी टीम ग्यारह प्लेयरों की तो बनती है ना, नौ प्लेयर आप देख रहे हो, तो यानी कि जो दो प्लेयर बचे हुए हैं, एक तो उन पे गेम डिपेंड होगा और एक गेम डिपेंड होगा कैप्टन और वाइस कैप्टन पे, कि कैप्टन आप किसको बना रहे हो और अगर किसी को बना रहे हो तो उसका रीजन क्या है, वाइस कैप्टन आप किसको बना रहे हो, अगर किसी को बना रहे हो तो उसका रीजन क्या है। तो मैं यहाँ पे बहुत सारी चीजें बताऊंगा। वीडियो में कोशिश ये भी करूंगा कि ज़्यादा लंबा भी ना हो, ताकि शॉर्ट वीडियो में सारी चीज़ें समझ में भी आ जाए। तो इतनी देर से आपने ये चीज़ देखी कि मैच डिपेंड कहाँ पे रहने वाला है, कैप्टन वाइस कैप्टन पे, दो प्लेयरों पे, ठीक है। उसके अलावा आपने देखा टेलीग्राम चैनल कितना इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा आपने देखा कि जिस चैनल की आप वीडियो देख रहे हो उसने कल के मैच में क्या विनिंग करवाई है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। पहली चीज़ तो यही है कि टेलीग्राम से जरूर ज्वाइन हो जाना जो लोग नहीं ज्वाइन किए हैं। अब अगर मैं बात करता हूँ इस मैच के बारे में, देखिए ये जो मैच होगा ना ये रहने वाला है Ahemdabad, ठीक है, Ahemdabad में ये मैच होगा नरेंद्र मोदी स्टेडियम में, जहां पे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो एक ऐसा विकेट जहां बैटिंग बॉलिंग दोनों को बराबर हेल्प मिलती है। बस इतना आपको ध्यान रखना है, जो टीम यहां पहले बॉलिंग करेगी उसके जो विनिंग के चांसेस है वो बहुत ज्यादा हाई है। जो भी टीम यहां बॉलिंग करेगी ना वो बहुत ज्यादा हाई चांस रखती है इस मैच को विन करने के। और देखिए दिल्ली और ये जीटी के अंदर आपको पता है जीटी थोड़ी ज्यादा स्ट्रांग है, लेकिन दिल्ली की टीम ने इसी वेन्यू पे Gujrat को हराया हुआ है और वो भी बॉलिंग करके। तो ये बात ध्यान रखना, दिल्ली बहुत अच्छी टीम अभी और भी हो चुकी है। फ्रेसर मैकगर्क इनके पास आ चुका है और आपको पता ही होगा वो एक ऐसा प्लेयर है जो सिंगल हैंडली गेम चेंज कर देगा। आपने देख ही लिया होगा ना पिछले मैच में जो हुआ था।
और अगर आप पहले से जानते हो जो ऑस्ट्रेलिया टी ट्वेंटी लीग्स यानी टी बिग बैश लीग वगैरह खेलते हैं, उनको ये चीज़ मालूम भी होगी। तो इनकी टीम के पास क्या है, बहुत तगड़ी इनकी लाइनअप हो चुकी है। इवन आठ प्लेयर है इनके पास बैटिंग में। अगर आप दिल्ली की बैटिंग देखोगे ना तो आठ आठ बैट्समैन है, अगर कोई आउट भी हो जाता है, टॉप ऑर्डर कोलैप्स भी हो जाएगा ना, तब भी इनकी बैटिंग बहुत तगड़ी है। लोगों के माइंड में क्या है, जीटी बहुत स्ट्रॉन्ग है, जीटी विन करेगी। भाई ऑब्वियस सी बात है वो स्ट्रॉन्ग है और वो विन के चांस भी रखती है। लेकिन दिल्ली ने बॉलिंग कर ली तो दिल्ली भी विन करने के चांस रखती है। इस चीज का आपको बस यहाँ पे ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी यहाँ पे आप ध्यान रखना कि दोनों टीमों ने, डीसी ने चार मैच में जो है लॉस खाया है, दो मैच में विन किया है, जीटी ने तीन विन और तीन लॉस, ठीक है। जीटी एक मैच बड़ा ही अनएक्सपेक्टेड हारी थी इसी वेन्यू पे, जो शशांक सिंह और आशुतोष शर्मा ने पंजाब को जिताया था, वरना जीटी ने पूरा गेम छीन लिया था, लेकिन वो शशांक सिंह और आशुतोष शर्मा की एक बहुत ही तगड़ी काबिल तारीफ जो है पार्टनरशिप हुई और उस वजह से पंजाब की टीम ने वो मैच में जीत हासिल की जिनकी उम्मीद पंजाब को खुद को भी नहीं थी, ठीक है। बस, और उसके अलावा यहाँ पे जो भी मैचेस होते हैं ना, ये Gujrat की टीम आसानी से जीतने नहीं देती किसी भी टीम को, चाहे कितनी भी अच्छी टीम हो, ठीक है। Most of the time Gujrat की जो टीम है ना वो मैच जीतती जीतती है इस मेन्यू पे। कुछ मैच ऐसे हो तो होते भी हैं जो Gujrat हारती भी है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जीटी और डीसी की बात चल रही, तो जीटी और डीसी के टोटल मैचेस खेले गए तीन, जिसमें दो मैच जीती जीटी और एक मैच जीती डीसी। और डीसी के खा, आपको खास बात बताऊं, डीसी एक मैच जो जीती है ना वो इसी वेन्यू पे जीती है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे आप देखोगे स्कोरिंग पैटर्न की, अब क्योंकि देखिए दोनों टीमों के पास अच्छे प्लेयर है, आप जीटी के पास देखोगे बैटिंग में भी अच्छे प्लेयर और बॉलिंग में भी अच्छे प्लेयर है। वहीं सेम सीन आप देखोगे जीटी के पास, डीसी के पास, मतलब दोनों टीमों के पास क्या है, अच्छे बैट्समैन भी अच्छे बॉलर भी है। तो एक्सपेक्टेड स्कोर ये है कि 170 से एक के बीच आपको देखने को मिलेगा, कोई भी बैटिंग कोई भी बॉलिंग कुछ भी करे, ठीक है। उसके अलावा अगर प्लेइंग इलेवन की बात करें, जो कि Gujrat की प्लेइंग इलेवन है, और ये बहुत हाई चांसेस है कि यही होनी चाहिए। और मान लो देखिए अगर कोई चेंज होता है ना तो मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा। मोस्ट लाइकली यही लाइनअप रहनी चाहिए, लेकिन फिर भी जरूरी नहीं कि यही हो। चेंजेस अगर होंगे मैं टेलीग्राम पे आप लोगों को उस चेंज का इन्फॉर्म कर दूंगा। मैं जब तक वीडियो बना रहा हूं ना तब तक कोई बड़े प्लेयर की अपडेट वगैरह ऐसी कुछ भी नहीं है, ध्यान रखना, ठीक है। तो सेम लाइनअप होगी जिसमें शुभमन गिल, साई सुदर्शन ओपन करेंगे, मैथ्यू वेड वन डाउन आएंगे, Abhinav Manohar second down, Vijay Shankar, Rahul Tewatia, Shahrukh Khan, Rashid Khan, Spencer Johnson, Noor Ahmad और उमेश यादव। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप हो गई। पावर प्ले और डेथ की बात की जाए, स्पेंसर जॉनसन उमेश यादव के साथ पावर प्ले में आएंगे और डेथ ओवर्स में मोहित शर्मा आएंगे और मोहित शर्मा इंपैक्ट में भी दिखेंगे। ध्यान रखना, जब टीम पहले बॉलिंग करेगी तो प्लेइंग इलेवन में होंगे मोहित शर्मा और बैटिंग करेगी तो इंपैक्ट में होंगे, और इनके साथ डेथ में आएंगे स्पेंसर जॉनसन और उमेश यादव। अब देखिए मैं आपको एक चीज बता दूं, सबसे पहले तो ये यहाँ पे तो आप बिल्कुल भी स्किप मत कर देना, क्योंकि जो दो प्लेयर है ना वो यहीं पे छुपे हुए हैं, और मैं आपको वो भी बता दूं कब आपको किस कंडीशन में उनको लेना है, ठीक है।
बाकी सबसे पहले आपको एक चीज बताना चाहूंगा, ध्यान देना इस बात पे। देखिए जिस बंदे ने League11 ऐप को डाउनलोड नहीं किया ना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, डाउनलोड कर लेना। क्योंकि देखिए इस मैच में मेरा जो इन्वेस्टमेंट होगा, इसी मैच में नहीं, आप सिर्फ और कल वाला जो मैच है ना उसमें मैंने इन्वेस्टमेंट किया ही नहीं था, जेन्युइनली बता रहा हूँ, और लीडर बोर्ड आपको ये चीज बता भी देगा, ठीक है। League11 पे सिवाय कल मैच, कल का जो मैच था, मैंने हर मैच में इन्वेस्टमेंट किया है और मेरा जितना इन्वेस्टमेंट कोई कर भी नहीं सकता, ये मेरी गारंटी है। और ये आप लोग लीडर बोर्ड में जाके देखोगे ना, तीन करोड़ से ज्यादा का इन्वेस्टमेंट मेरा हो चुका है अभी तक के जो मैचेस खेले गए ना आईपीएल के, तीन करोड़ से ज्यादा का इन्वेस्टमेंट, यानी कि अभी ये तैंतीसवां मैच है तो आप आराम से एक्सपेक्ट कर सकते हो दस लाख प्लस पर मैच का इन्वेस्टमेंट। तो आप उस बंदे के साथ जुड़े हुए हो जिसकी इन्वेस्टमेंट इतनी है, तो आप सोच सकते हो विनिंग कितनी होगी। बहुत तगड़ी विनिंग है मेरी, बहुत ज्यादा तगड़ी। और वो एप्लीकेशन है League11, जिसने डाउनलोड नहीं किया है ना, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, डाउनलोड कर, अगर करना चाहो तो कर लेना। देखिए फायदा पता है क्या है, हाई इन्वेस्टर्स के लिए सबसे बड़ा फायदा यहाँ पे ये है कि जब आप विड्रॉ करोगे ना तो आपका टीडीएस नहीं लगेगा। Dream11 पे खेलोगे तो आपको पता है आपको टीडीएस पे करना पड़ता है, पता होगा ना, जब आप विड्रॉ करोगे आपका अमाउंट तो आपका टीडीएस लगता है जो आपको मिलेगा भी नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका टीडीएस नहीं लगता है, ये सबसे अलग फीचर है। बाकी तो और भी फीचर है यहाँ पे, लेकिन वो एक बार हटा दोगे ना, जो कोई ऐप में नहीं है वो इनके पास अवेलेबल है। तो टीडीएस आपको पे नहीं करना पड़ेगा अगर आप इस ऐप पे खेलोगे तो। डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, डाउनलोड कर लेना। अब बात करते हैं यहाँ से मेन चीज के बारे में। अब देखिए, अब बिल्कुल भी मतलब पॉसिबिलिटी है ही नहीं कि आप यहाँ से स्किप करो। एक परसेंट भी आप स्किप करते हो ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी रहने वाली है, क्योंकि दो ट्रम्प कार्ड यहीं पे छुपे पड़े। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं मेरे इन्वेस्टमेंट की, कि भाई मुझे इन्वेस्टमेंट यानी कि आपको इन्वेस्टमेंट कब करना है और कितना करना है और किस कंडीशन में करना है। देखिए इस मैच में आप देखोगे ना, मैं आपको बताना चाहूंगा, सबसे पहले तो आपने ये प्लेइंग इलेवन देख लेना, इनके मेन बॉलर देखते हैं कि भाई इनके मेन बॉलर कौन है। मेन बॉलर में आपको देखने को मिलेगा नूर, स्पेंसर जॉनसन, उमेश यादव, और चार तो ये हो गए राशिद खान, और एक आपका रहने वाला है मोहित शर्मा। ये लगभग इनके पांच मेन बॉलर है, लगभग यही पांच है। और छठे ऑप्शंस की बात की जाए ना तो छठे ऑप्शन में वैसे तो चांसेस बहुत ही कम है किसी के भी, मुझे लगता नहीं कि कोई भी करेगा। ये पांच इनके मेन बॉलर है जो हमेशा बॉलिंग भी करते हुए आ रहे हैं। अब इनमें अगर आप देखोगे पावर प्ले और डेथ में तो स्पेंसर जॉनसन और यादव आएंगे, और डेथ में मोहित शर्मा, जॉनसन और यादव आएंगे, जिसमें उमेश यादव के चांसेस बहुत कम है, बहुत कम केसेस में उमेश यादव डेथ में आता है। तो यानी कि मोहित शर्मा और स्पेंसर जॉनसन डेथ में आएंगे। वहीं पे पावर प्ले में भी स्पेंसर जॉनसन और उमेश यादव आएंगे, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज समझाता हूं, ध्यान रखना, ये बहुत बड़ा पॉइंट है। अगर Gujrat की टीम ने पहले बॉलिंग की, ठीक है, Gujrat की टीम ने पहले बॉलिंग की, तो आपका जो पहला ट्रम्प कार्ड होगा वो स्पेंसर जॉनसन रहने वाला है। रीजन ये है क्योंकि वो बंदा एक तो आने वाला है डेथ में, डेथ में आपको पता होगा चाहे कितना भी बेकार बॉलर हो, चाहे उसको बॉलिंग करना भी नहीं आती हो ना, तब भी वो विकेट ले लेता है, क्योंकि बैट्समैन जो है ना वो चाहते हैं आखिरी ओवर्स में जितना ज्यादा रन हो सके उतने ज्यादा बने, और वो तभी बन सकते हैं जब चौके छक्के वो लोग मारे। उस कंडीशंस में जब बॉल हवा में उठ जाती है तो प्लेयर्स को जो बॉलिंग करते हैं उनको विकेट मिलते हैं। और अगर आप स्पेंसर जॉनसन की बात करोगे ना तो वो ऐसा एरा गेरा बॉलर नहीं है, बहुत तगड़ा बॉलर है, विकेट टेकर बॉलर है। और डेथ में दिल्ली के पास आप जाओगे ना, दिल्ली के पास चलते हैं एक बार के लिए, ठीक है, मैं आपको इतने आसानी से समझाऊंगा आपको मजा आ जाएगा, ठीक है। दिल्ली के पास चलते हैं हम, ये दिल्ली की लाइनअप है, ठीक है। दिल्ली की लाइनअप में आप देखोगे तो यहाँ पे जो प्लेयर्स खेल रहे हैं, अब स्पेंसर जॉनसन पावर प्ले में भी आएगा और स्पेंसर जॉनसन डेथ में भी आएगा। सबसे पहले पावर प्ले का गेम देखते हैं। देखिए पृथ्वी शॉ एक ऐसा प्लेयर है जो किसी भी बॉल को हिट करने की क्षमता रखता है और बिल्कुल ऐसा खेलेगा जैसे हर बॉल पे इसको लगता हो कि मैं सिक्स मार सकता हूं। और यही रीजन है, आप देखना पृथ्वी शॉ कभी बड़ी इनिंग नहीं खेल पाया अभी तक, कभी भी बड़ी इनिंग नहीं खेल पाया है, ठीक है। बड़ी इनिंग वही खेल सकते हो जो थोड़ा सा टाइम लेके खेले। टाइम की तो भाई बंदे को नीड ही नहीं है। और ये पृथ्वी शॉ की आपको एक चीज और बता दूं, जो बंदे मतलब ऊपर यानी कि बाउंस फेंकते हैं ना, स्पेंसर जॉनसन एक बाउंस फेंकने में एक्सपर्ट मान लो आप, तो पृथ्वी शॉ उन बॉल्स को नहीं खेल पाता है, ठीक है। बाउंस ही बाउंस फेंकेगा, पृथ्वी शॉ विकेट फेंक देगा। ये सबसे पहली पहला जो पॉइंट है ना वही है कि स्पेंसर जॉनसन एक तो पावर प्ले में विकेट लेने के बहुत ज्यादा हाई चांस रखता है, लेकिन ऐसा हो सकता है कि उसको पावर प्ले में विकेट ना मिले, लेकिन डेथ में तो फिर वो बॉलिंग करेगा जब तो मिलेंगे ना। डेथ में आप देखोगे तो उतने कुछ खास प्लेयर है नहीं। इवन अक्षर पटेल के बाद तो इनके पास कोई बैटिंग ही नहीं है। आप देखोगे ये एक वो हाँ एक अभिषेक पोरेल आ सकता है इनके पास, बाकी देखिए इनके पास अच्छे बैट्समैन है भी नहीं। अच्छे बैट्समैन वो होते जो टाइम लेके खेले, टाइम लेके खेलने वाला कोई भी प्लेयर नहीं है सिवाय एक शाई होप के। शाई होप थोड़ा टाइम लेके खेलता है लेकिन आएगा बहुत नीचे। ऋषभ पंत का काम क्या है, कोई भी स्पिनर दिखा वो चाहे स्टंपिंग आउट हो जाएगा लेकिन उसको मारेगा जरूर। ऐसे ही यहाँ पे आपका फ्रेसर मैकगर्क है, ये भी हर बॉल पे क्लीन हिटिंग करेगा। ऐसे ही आपका पृथ्वी शॉ है, ये भी क्लीन हिटिंग करेगा। ऐसे ही वार्नर है, लेकिन वार्नर को मैं उस कैटेगरी में इंक्लूड नहीं कर रहा हूं। तो इनके पास अच्छी बैटिंग है नहीं है, हालांकि बैटिंग इनके पास काफी सारे प्लेयर है, लेकिन वो बैटिंग नहीं है जो आराम से खेल सके, वो बैटिंग नहीं है। तो विकेट्स के चांसेस स्पेंसर जॉनसन के बहुत ज्यादा हाई रहने वाले हैं। और आप लोगों को जो स्पेंसर जॉनसन को लेना है वो कब लेना है, जब टीम पहले ये Gujrat की बॉलिंग करे, क्योंकि वो डेथ में आएगा। फर्स्ट बॉलिंग पे क्या है ना, एक तो विनिंग जो जो टीम है ना जो पहले बॉलिंग करेगी उसके विनिंग के चांस ज़्यादा है। तो अगर इन्होंने बॉलिंग कर ली Gujrat ने तो वो डेथ में भी आएगा और उसकी विनिंग के भी चांस ज़्यादा है। अगर बैटिंग करी ना तो फिर उस केस में वो ट्रम्प कार्ड प्लेयर नहीं रहेगा। तो एक ट्रम्प कार्ड तो मिल गया।
अब दूसरा ट्रम्प कार्ड भी मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए वापस से हम Gujrat के अंदर चलते हैं। Gujrat के अंदर जब आप जाओगे तो देखिए अगर सेम लाइनअप होती है ना, अगर कोई मान लो चेंज वगैरह होता है तो बात अलग है, लेकिन अगर सेम लाइनअप होती है तो दूसरा आपका ट्रम्प कार्ड रहने वाला है इनका विकेट कीपर मैथ्यू वेड। अब मैथ्यू वेड का सिलेक्शन देखिए एक बार स्पेंसर जॉनसन का सिलेक्शन देख लो एक बार। स्पेंसर जॉनसन का सिलेक्शन आपको देखने को मिलेगा सिर्फ और सिर्फ सात परसेंट, सिर्फ सात परसेंट लोगों ने इसको ले रखा है। आप बताओ इससे बड़ा ट्रम्प कार्ड कोई हो सकता है जो डेथ में आ रहा है, जो चार ओवर करे, जो विकेट टेकर हो? लेकिन बस लोग इसलिए नहीं ले रहे हैं क्योंकि इन्होंने अभी तक वो परफॉर्मेंस नहीं दिखाया है, अभी तक इन्होंने वो काम नहीं किया है जिसकी वजह से इनको लिया जाए। लेकिन बड़ा प्लेयर है और ऐसे ही गेम चेंजर प्लेयर आपको स्मॉल लीग में एक तरफा जितवाते हैं जब ये चलते हैं, ठीक है। तो पहला तो हो ही गया, दूसरा मैथ्यू वेड की बात कर रहा था। देखिए मैथ्यू वेड का भी सिलेक्शन हालांकि उतना कम तो नहीं है जितना स्पेंसर जॉनसन का है, लेकिन फिर भी कम है। आप देखोगे केवल इनका सिलेक्शन इकतीस परसेंट है। आप मुझे एक चीज बताइए, Gujrat की तरफ से कौन सा प्लेयर है जो विकेट कीपिंग करेगा? वो मैथ्यू वेड ही है। तो अगर रन्स वगैरह नहीं भी बनाता है, जिसके चांसेस बहुत कम है क्योंकि ये बैटिंग विकेट है, यहाँ बैटिंग बहुत अच्छी होती है, बैटिंग यहाँ बहुत अच्छी होती है, मैं आपको ये बता दूं। पिछले मैच में मैथ्यू वेड ने अच्छी बैटिंग नहीं की क्योंकि वो बैटिंग विकेट था ही नहीं। आपने देखा होगा किस तरीके से वो टीम कोलैप्स हो गई थी, स्टेप बाय स्टेप सारे प्लेयरों ने विकेट फेंक दिए थे, तो वो बैटिंग विकेट नहीं था, ये बैटिंग विकेट है। तो एक तो बैटिंग विकेट प्लस में वो विकेट कीपर, तो दो ट्रम्प कार्ड मैंने आपको बता दिए जो आपके पास रहेंगे एज ए डिफरेंशियल प्लेयर के रूप में। जो रिस्क ले सकते हैं वो हंड्रेड परसेंट इनको दोनों को लेना, जो नहीं ले सकते हैं उनका उनका जो गेम है वो थोड़ा सेफ कंडीशन में जा सकता है, वो आराम से ले सकते हैं। जैसे कि पृथ्वी शो हो गए, जिनका सिलेक्शन रेट देखोगे ना तो सिक्सटी फाइव परसेंट वो आराम से ले सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे आप ले लो उमेश यादव को, तो हालांकि ज़्यादा सिलेक्शन है नहीं, बॉलिंग में भी किसी का नहीं है। और ऑलराउंडर सेक्शन में राहुल तेवतिया का फोर्टी टू परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन राहुल तेवतिया स्मॉल लीग में डिजर्व करता ही नहीं है, लेकिन इसको लोगों ने लोगों ने बढ़ा रखा है। तो भाई इसका मतलब ये नहीं है कि लो आप आपको टीम लॉजिकल वे में बनानी है ना, तो ऐसी चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा। ये दो ही ट्रम्प कार्ड इस मैच के, बाकी बाकी जो प्लेयर है ना वो उतने इंपॉर्टेंट और उतनी बड़ी कंडीशंस गेम में रखते नहीं है। तो इसका मतलब ये सबसे पहला पॉइंट ये, इस मैच में आप लोगों को जो इन्वेस्टमेंट करना है ना वो Gujrat की फर्स्ट बॉलिंग पे करना है। अगर Gujrat ने बॉलिंग की इसका मतलब है आपके लिए मैच ये काफ़ी अच्छा है। और Gujrat ने बैटिंग की, अब अगर Gujrat बैटिंग की तो क्या हमारे पास ट्रम्प कार्ड प्लेयर अवेलेबल है? चलो वो भी हम देखते हैं क्या हमारे पास ट्रम्प कार्ड अवेलेबल है। चलो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये Gujrat को हो गया। अब एक बार आप प्लेयरों का स्टेट्स भी देख सकते हो, जिसमें देखिए शुभमन गिल का वेन्यू का रिकॉर्ड काफी अच्छा है। शुभमन गिल सबसे बेस्ट प्लेयर है Gujrat की तरफ से। अगर कोई प्लेयर जिसको फर्स्ट चॉइस रखोगे कैप्टनसी में तो वो शुभमन गिल रहने वाला है, दूसरे में राशिद आएगा, लेकिन फर्स्ट चॉइस शुभमन गिल है। बाकी रिकॉर्ड मैंने सबका मेंशन किया हुआ है, आप सब लोग जो है इनका रिकॉर्ड देख सकते हो। स्मॉल लीग के must needed player Shubman Gill, Sai Sudharsan, Matthew Wade only for risk takers. बाकी इन तीन प्लेयरों को मिनी जीएल के अंदर ट्राई करोगे वो ज़्यादा बेहतर होगा। उसके अलावा स्मॉल लीग के मस्ट नीडेड प्लेयरों में राशिद खान भी है और जो रिस्क ले सकते हो स्पेंसर जॉनसन को भी ट्राई कर सकते हैं। देखिए अगर Gujrat बॉलिंग नहीं करके बैटिंग करती है तो नूर अहमद आपका वो काम कर सकता है जो स्पेंसर जॉनसन करेगा, क्योंकि सेकेंड इनिंग में क्या होता है विकेट्स जो है थोड़ा सा स्लो होता है, थोड़ा बहुत ज़्यादा नहीं, तो उस कंडीशन में क्या होता है स्पिनर्स गेम में आते हैं और वहाँ विकेट निकलते हैं। तो जो काम स्पेंसर जॉनसन करेगा, डेथ में आके विकेट लेना है तो उसका काम है ना, सेम काम ये करेगा नूर अहमद। लेकिन इसको सिर्फ आप तभी लेना जब टीम Gujrat पहले बैटिंग करे, वो ज़्यादा बेहतर होगा, ठीक है। हालांकि लेने को तो बॉलिंग फर्स्ट पे भी ले ही सकता है, विकेट्स में कोई वो थोड़ी है कि भाई फर्स्ट बॉलिंग पे विकेट नहीं मिलेंगे, मिलेंगे भाई, अच्छी बॉलिंग करेगा बिल्कुल मिलेंगे, लेकिन एक पॉसिबिलिटी होती है, एक चांसेस होते हैं, तो उसके चांस ज़्यादा है जब ये बैटिंग करेगी इसकी टीम विकेट्स के। और इनके और भी बेंच के प्लेयर है जिसमें मोस्ट लाइकली देखिए मैं आपको बता दूं मोहित शर्मा आपको प्लेइंग इलेवन में नजर आएगा, और बाकी कोई चेंज होता है तो फिर उसके लिए तो मैं आपको इन्फॉर्म कर ही दूंगा। दिल्ली की तरफ चलते हैं। दिल्ली की तरफ अगर आप चलोगे तो यहाँ से देखिए सेम लाइनअप होनी चाहिए जो पिछले मैच में थी। एक बार Gujrat फिर भी चेंज कर सकती है क्योंकि Gujrat की टीम हार के आ रही है, लेकिन इनकी टीम जो है ना वो हार के नहीं आ रही है, इनकी टीम जीत के आ रही है और Gujrat ये क्या नाम है, इनके चांसेस जो है ना वो चेंजेस के काफ़ी कम है। देखिए वार्नर, पृथ्वी शॉ ओपन, फिर फ्रेसर मैकगर्क, फिर ऋषभ पंत, फिर स्टोइनिस, फिर शाई होप, फिर अक्षर पटेल, मुकेश कुमार, ईशांत शर्मा, खलील अहमद और कुलदीप यादव। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप हो गई और ये बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग है, ठीक है। बात करते हैं पावर प्ले और डेथ की, तो खलील ईशांत पावर प्ले में आएंगे और डेथ में मुकेश कंफर्म आने वाला है और मुकेश के साथ आएगा खलील और ईशांत शर्मा। आप देखिए यहाँ से भी ट्रम्प कार्ड प्लेयर बताता हूँ। अगर आप देखोगे दिल्ली की तरफ से ना तो आपको मुकेश कुमार का सिलेक्शन रेट बहुत ही कम दिखेगा, बारह परसेंट सिलेक्शन है। मुकेश कुमार वही सेम काम करने वाला है जो स्पेंसर जॉनसन करेगा। अब देखिए कोई टीम तो बॉलिंग करेगी ना, या तो दिल्ली बॉलिंग करेगी या Gujrat बॉलिंग करेगी। ट्रम्प कार्ड आपके पास दोनों प्लेयर से अवेलेबल है, दोनों टीमों से अवेलेबल है। डीसी बॉलिंग की तो मुकेश कुमार, डीसी बैटिंग की तो स्पेंसर जॉनसन। देखिए स्पेंसर जॉनसन से मुझे पूरी उम्मीद है कि वो तो विकेट निकाल लेगा, मुकेश कुमार से मुझे ज़्यादा उम्मीद नहीं है क्योंकि वहां पे क्या है ना, एक तो ये राहुल तेवतिया ये आउट होता ही नहीं है, वो विकेट फेंकता ही नहीं है, आपको पता होगा। दूसरी चीज़ ये कि अगर मान के चलो शुभमन गिल जैसा प्लेयर टिका रहा तो मुझे उम्मीद है कि वो मुकेश को भी विकेटलेस फेंक सकता है। तो मुझे मुकेश से ज़्यादा उम्मीद नहीं है, हालांकि है तो वो भी ट्रम्प कार्ड, लेकिन एक वो फील होता है, वो एक एक्सपीरियंस होता है, वो मुझे मुकेश कुमार से ज़्यादा है नहीं। इसीलिए मैंने डायरेक्टली आपको खुलेआम वीडियो में बोला है कि Gujrat की फर्स्ट बॉलिंग पे मैच ज़्यादा बेहतर होगा कंपेरिजन टू फर्स्ट बैट, ठीक है, ध्यान रख के चलना। तो ये लाइनअप हो गई। अब अगर बात करते हैं, ट्रम्प कार्ड सिर्फ एक ही मुझे मिला जो जेन्युइनली ट्रम्प है। होने को तो देखिए मैं किसी को भी बोल सकता हूँ, जैसे मान लो खलील को बोल दूँ, लेकिन खलील पहले ही सबके पास है तो मैं क्या करूँगा बोल के।
जो प्लेयर पहले लोग लेके आ रहे हैं, जैसे मैं बोलूँ कि भाई वार्नर बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये तो आप लोग हैं, इसके बारे में मेरे बोलने से कोई मतलब भी नहीं है, इसलिए मैं आपको वो चीज़ें बताता हूँ जो आप ध्यान नहीं दे रहे हो। पिछले मैच की आ, ये सॉरी प्लेयरों की स्टेट्स की बात करते हैं, पिछला मैच भी आ जाएगा आगे। देखिए प्लेयरों की स्टेट्स की बात करते हैं, वार्नर ने दो मैच खेले, एक में सैंतीस रन और एक में दो रन। बाकी स्मॉल लीग के लिए मस्ट नीडेड प्लेयर होगा वार्नर, उसमें कोई डाउट नहीं है। उसके बाद पृथ्वी शॉ की बात करते हैं, देखिए वेन्यू का रिकॉर्ड तो काफी अच्छा है, वेन्यू पे इन्होंने जो मैचेस खेले हैं ना उसमें काफी अच्छा रिकॉर्ड है, लेकिन वर्सेस में ये बंदा फ्लॉप रहा है। उसके बाद आएंगे फ्रेसर मैकगर्क। देखिए इस बंदे पे मैं आज गेम्बल खेलने वाला हूं, क्योंकि इस बंदे का काम क्या है क्लीन हिटिंग करना, और मैं लूंगा तो तभी लूंगा जब दिल्ली बैटिंग करे। अगर दिल्ली ने बॉलिंग की मैं इसको आराम से ड्रॉप करने वाला हूँ, ध्यान रख के चलना। बैटिंग की तो फिर उस केस में मैं ले लूंगा, क्योंकि इनके पास कोई प्रेशर तो रहेगा नहीं, और जिसके पास प्रेशर नहीं रहता वो अच्छा काम करता ही करता है। जैसे मेरे पास कल प्रेशर नहीं था, मैंने इन्वेस्टमेंट नहीं किया, मेरे पास कोई प्रेशर नहीं है भाई, आराम से टीम बनेगी कोई बिना हेड से, और इसीलिए मैंने आपको जल्दी भी टीम दी। सात बाईस को तो मैंने टीम दे दी थी आपको, कोई प्रेशर नहीं होता ना तब ऐसा ही होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आएंगे ऋषभ पंत। तो ऋषभ पंत की बात की जाए तो देखिए मस्ट नीडेड प्लेयर है, विकेट कीपिंग का बैकअप देगा और भाई बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, टीम में तो लेना ही लेना है। इवन कैप्टन वाइस कैप्टन वाला प्लेयर है, ड्रॉप करने का तो सवाल ही नहीं उठता है। स्टब्स और शाही होप की बात करें, ग्रैंड लीग वगैरह जो खेलते हैं वो ट्राई करना। अक्षर पटेल मस्ट नीडेड प्लेयर है, लेकिन भाई ये पहले ही सबके पास रहने वाले हैं, क्योंकि ऑलराउंडर सेक्शन में सबसे ज़्यादा सिलेक्टेड है, तो क्या ही बात करें इनके बारे में। उसके बाद मुकेश कुमार फर्स्ट बॉलिंग पे इंपॉर्टेंट है सिर्फ और सिर्फ, ठीक है। देन उसके बाद ईशांत शर्मा है, डेथ ओवर्स में आ रहा है, कभी कभी आपने देखा होगा एक ओवर लेके आता है डेथ में, तो वहां ये आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर बनेगा। तो यानी कि आप ग्रैंड लीग या मिनी जीएल वगैरह खेलते हो तो ईशांत शर्मा को ट्राई कर सकते हो, क्योंकि एक दो ओवर वो लेके आ रहा है। अभी पिछले दो तीन मैचेस से मैंने देखा भी है, और अगर इस मैच में भी वो लेके आएगा तो वो डेथ के अलग से पॉइंट देने वाला है। तो डिफरेंशियल प्लेयर है, लेकिन थोड़े चांसेस कम बन जाते हैं जॉनसन और उमेश यादव के होते हुए, और फिर साथ में सॉरी ये तो अलग है, जॉनसन वगैरह अलग है, ठीक है। यानी कि देखिए इनके डेथ में होने के चांसेस क्या है, एक तो मुकेश कुमार है और एक खलील अहमद है, ये दोनों क्या प्योर विकेट टेकर है और प्योर डेथ के ही बॉलर है। मुकेश कुमार तो चलो एक बार के लिए फर्स्ट बॉलिंग करी ना, बैटिंग करी तो फिर भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, लेकिन खलील तो इंपॉर्टेंट है। खलील तो दोनों कंडीशंस पे बॉलिंग करता है, फर्स्ट बॉलिंग पे भी सेकंड बॉलिंग पे भी, ठीक है, डेथ में बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो वो वहां पे तो चांसेस उसके तो लगभग फिक्स मानो। बाकी अगर बॉलिंग आती है तो मुकेश फर्स्ट चॉइस होगा, उसके बाद है ये ईशांत शर्मा को मतलब आप ग्रैंड लीग वगैरह खेलते हो तो ट्राई कर सकते हो, या मिनी जीएल या ऐसा मतलब एक कॉन्टेस्ट वगैरह आता है जिसमें सेवन मेंबर के सेवन मेंबर खेलते हैं और रैंक वन को प्राइज मिलता है। तो जो रिस्क टेकर्स है, जैसे उन्होंने ड्रॉप कर दिया फॉर एग्जाम्पल के लिए खलील को ड्रॉप कर दिया और ईशांत को ले लिया, इस तरीके का गेम्बल आप खेल सकते हो, ठीक है। बाकी Kuldeep Yadav must needed player है, अच्छी खासी फॉर्म में बंदा है, और ये इनके बेंच के प्लेयर है जिसमें हाई चांसेस है कि अभिषेक पोरेल इनके इम्पैक्ट के रूप में आने वाला है, ठीक है। और अभिषेक पोरेल ने इस वेन्यू पे 20 रन का सॉरी इस टीम के अगेंस्ट 20 रन का स्कोर भी किया हुआ है। अब हम बात करते हैं प्लेयर बैटल की। इस मैच में आपको ये बैटल देखने को मिलेगा। देखिए शुभमन गिल को खलील अहमद ने दो बार आउट किया हुआ है, तो ये बैटल काफी काम का बैटल है। तो ग्रैंड लीग वगैरह जो खेलते हैं वो या तो खलील को ड्रॉप करके चले या शुभमन गिल को ड्रॉप करके चले, ठीक है। मैं भी कोशिश करूंगा कि ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन आपको शेयर करूं। विजय शंकर की बात की जाए तो यहाँ से कुलदीप यादव को सॉरी कुलदीप यादव ने शंकर को एक बार आउट किया हुआ है। तेवतिया वर्सेस ईशांत शर्मा दो बॉल में एक बार आउट किया हुआ है, ये सबसे तगड़ा बैटल है। David Warner versus Umesh Yadav, Umesh Yadav हमेशा जो है ना ऐसे प्लेयरों को फंसाता है जिसकी उम्मीद किसी को नहीं होती है। पांच विकेट ले चुका है वार्नर के आगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आने वाला है पंत वर्सेस राशिद खान, दो विकेट है इनके, और Stubbs versus Rashid Khan wicket है नहीं। अब देखिए जिसने लीग इलेवन डाउनलोड नहीं किया है ना, अभी भी आपके पास टाइम है, बहुत अच्छा एप्लीकेशन है। यहाँ पे आप सबको एक तो हर मैच में आईपीएल में पंद्रह हज़ार का गिव अवे मिलेगा, उसके अलावा जीएसटी फ्री है, उसके अलावा टीडीएस फ्री है, हर संडे मेरी तरफ से मोबाइल गिव अवे है। तो जिसने डाउनलोड नहीं किया है ना, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, बहुत अच्छा एप्लीकेशन है, ठीक है। टीम की बात करते हैं। टीम की बात करने से पहले याद दिला दूं, लीग इलेवन की तरह एक और एप्लीकेशन है जहां फीचर्स सारे हैं लीग इलेवन की तरह ही, लेकिन उनके अलावा एक फीचर इनके पास थोड़ा डिफरेंट है और वो है फाइव प्लस वन की टीम। फाइव प्लस वन मतलब एक कॉम्बिनेशन होता है, जैसे सेवन फोर टेन वन होता है ना, ऐसे ही फाइव प्लस वन की एक मोड है जो इस ऐप को यूनिक बनाती है अदर ऐप से। और इस मैच में मोस्ट लाइकली दस हज़ार का गिव अवे भी लाइव है, तो वो भी आप जाके ज्वाइन कर लेना। जिसने फोकस इलेवन भी डाउनलोड नहीं किया है तो वो भी डाउनलोड कर लेना, डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक भी दिया हुआ है। बात करते हैं हमारी टीम की, तो मैं आपको पहले बोल चुका हूं कि मेरी फाइनल जो टीम होगी वो तो टेलीग्राम पे मिलेगी, चाहे वो स्मॉल लीग की टीम हो चाहे वो ग्रैंड लीग की हो। तो जो लोग नहीं जुड़े हैं ना, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, वहां पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को आप लोग जरूर ज्वाइन कर लेना। फिलहाल मैं आपको डेमो टीम दिखा देता हूँ, लेकिन याद दिला दूं, हो सकता है भूल गए हो, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर देना, ताकि आने वाले वीडियोस मिले। और मैं कोशिश करूंगा कि कल से बेहतरीन गिव अवे करूँ, कोशिश कर सकता हूँ, हंड्रेड परसेंट नहीं कहूँगा, हंड्रेड परसेंट कहना बड़ा ही मुश्किल है मेरे लिए, क्योंकि गिव अवेज का भाई टाइम ही नहीं मिल पाता है मुझे। बाकी मैं कोशिश करूँगा कि कल से थोड़े बहुत अलग से, मतलब कुछ अलग ही टाइप के हट के गिव अवे करने की, देखते हैं होगा कि नहीं, वो तो मैं आपको बता ही दूंगा वीडियो में। चलो टीम की बात करते हैं। टीम की बात करने की नीड नहीं है, मैंने आपको ग्यारह प्लेयरों की टीम पहले ही समझा दी थी और मेरी वही टीम रहने वाली है। मैं आपको बता ही चुका हूँ कि मेरा इन्वेस्टमेंट जो होगा ना वह सिर्फ और सिर्फ पता होगा ना किस कंडीशन में रहने वाला है, ठीक है। अब इसमें से आपको एक प्लेयर ड्रॉप करना है और मेरी ये फिलहाल के लिए जो टीम है वो Gujrat की फर्स्ट बॉलिंग के बेस में है।
इसमें से आपको एक प्लेयर पिक करना है, वो आपको पता ही होगा कि कौन सा प्लेयर मेरा वो रहने वाला है, ठीक है। सिर्फ एक प्लेयर मेरा इस टीम में नहीं है, अब वो प्लेयर वो लोग जानते हैं जिन्होंने वीडियो को देखा। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो शुभमन गिल इस मैच में मेरे कैप्टन रहने वाले। वाइस कैप्टन की बात करें, वैसे ऑप्शंस के मामले में देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, लेकिन अगर मैं अपनी बात करता हूं तो मेरा वीसी रहने वाला है डेविड वार्नर और ऋषभ पंत में से कोई एक ही को मैं रखूंगा, लेकिन मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ कि किसके साथ जाया जाए, क्योंकि वार्नर जो है ना उमेश यादव के आगे पांच बार विकेट फेंक चुके हैं और फिर मुझे स्पेंसर जॉनसन पे विकेट की उम्मीद है। तो पावर प्ले में मोस्ट लाइकली दिल्ली का बॉलर, जो दिल्ली का पावर प्ले होगा बैटिंग करने जब ये आएंगे तो उसमें विकेट के चांस ज़्यादा है, तो कोई भी जा सकता है शो वार्नर, इसलिए मैं वार्नर का मन तो मेरा बिल्कुल नहीं कर रहा है। फिलहाल मेरा कैप्टन तो फिक्स है, गिल को मैं कैप्टन करूंगा, वीसी मेरा ऋषभ पंत है। बाकी जो भी मेरी टीम के अंदर चेंजेस होंगे वो मैं टेलीग्राम चैनल पे आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। जो भी ऐसे यूजर्स है जो ज्वाइन नहीं किया वो जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।